हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सन टीवी के शेयर के बारे में, सन टीवी नेटवर्क के शेयर के बारे में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम इस, इस फंडामेंटल देखेंगे, बिजनेस के बारे में बात करेंगे दोस्तों, आगे क्या फ्यूचर हो सकता है लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म में, क्या ये शेयर चल सकता है कि नहीं, क्या आगे जाके मल्टीबैगर रिटर्न बना के दे सकता है कि नहीं। दोस्तों इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे दोस्तों। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोस डेली मेरे चैनल पे डालता रहता हूँ। दोस्तों यहाँ पे हम अगर देखें, पहला किसी भी चैनल शेयर के अंदर या बिज़नेस के अंदर इन्वेस्टमेंट करने से पहले दोस्तों हमें उस कंपनी का बिजनेस मॉडल और कंपनी का रेवेन्यू मॉडल ये जानना बहुत ही ज़रूरी होता है। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इस कंपनी के बारे में पहले। दोस्तों ये कंपनी जो है सन टीवी नेटवर्क जो है ये मास मीडिया कंपनी है दोस्तों। इसका जो हेडक्वार्टर है ये चेन्नई तमिलनाडु के अंदर है दोस्तों। दोस्तों ये जो कंपनी है ये कंपनी स्थापित की गई थी 1993 को। कलानिधि मारन करके, पर कलानिधि मारन जो है उन्होंने ये कंपनी स्थापित की थी तमिलनाडु के अंदर, तमिलनाडु चेन्नई के अंदर 1993 के अंदर ये कंपनी चालू की थी। प्राइमरीली फ्लैगशिप जो उनका चैनल था, चैनल था टीवी चैनल के अंदर ये काम करते थे, सन टीवी मेन उसका चैनल था और उसके बाद में उन्होंने बहुत सारे चैनल्स पे एक्चुअली ओपन किए। अभी एज ऑफ now वो सन टीवी सन जो ग्रुप है उसके पास 32 टीवी चैनल्स है दोस्तों। उसमें से 24 नॉन एच डी चैनल है और आठ एच डी चैनल है उसके पास एज ऑफ now. और प्राइमरीली ये जो सन टीवी है ये तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा और मलयालम एंड बंगाली बंगाली लैंग्वेज के जो चैनल है, मतलब रीजनल लैंग्वेज को जो चैनल है उसी के अंदर ये काम करती है। एज ऑफ now उनके पास कोई भी हिंदी चैनल नहीं है दोस्तों। हिंदी जो अपनी नेशनल लैंग्वेज है उसका एज ऑफ now channel नहीं है। उनके प्लान्स आगे जाके अभी मराठी न्यूज़ चैनल और न्यूज़ चैनल के अंदर आने का है दोस्तों। सन न्यूज़ चैनल वगैरह वो अभी एज ऑफ now दोस्तों वो एंटरटेनमेंट, म्यूज़िक और मूवी चैनल्स के अंदर ही काम कर रही है। न्यूज़ चैनल भी कुछ कुछ है उनके पास, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आ, इसके अलावा जो सन ग्रुप है उनके पास कुछ प्रिंट मीडिया और मैगजीन्स के अंदर भी ये काम करती है। और उसके अलावा दोस्तों ये ओन करती है सूर्यन एफएम और रेड एफएम, मतलब रेडियो स्टेशन के अंदर भी ये काम कर रही है। मतलब टीवी चैनल्स के अलावा रेडियो और प्रिंट मीडिया, मतलब मैगजीन्स के अंदर भी ये कंपनी सन जो ग्रुप है ये काम करता है दोस्तों। तो रेवेन्यू मॉडल जो है एज ऑफ now बहुत ही बढ़िया दिख रहा है दोस्तों। मुझे ये कंपनी उनका रेवेन्यू मॉडल मुझे बहुत ही बेहतरीन लग रहा है दोस्तों। आगे आने वाले दिनों में इसके अंदर ग्रो हो सकते हैं। यहाँ पे इसके ब्रांड्स भी देख सकते हैं दोस्तों, Udaya TV, Surya TV, Sun TV main उनका एक टीवी चैनल था जो तमिल टीवी चैनल था। उसके बाद वो बहुत सारे टीवी चैनल्स एज उन्होंने खोले दोस्तों। तो revenue model as as of now बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। अब हम देख लेते हैं इसके कुछ की पॉइंट्स के बारे में दोस्तों। इसका पी जो रेशो है वो थर्टीन परसेंट का है और डिविडेंड यील्ड जो है वो फाइव परसेंट की है, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव और काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। सेक्टर का पी जो है वो नेगेटिव में है दोस्तों। इसका मतलब ये है कि दोस्तों ये जो सेक्टर है ये लॉसेस पे लॉसेस करे जा रहा है। उसका मेन रीज़न ये है दोस्तों, जो मुझे समझ में आता है ये सेक्टर क्यों नहीं चल रहा है दोस्तों। ये डूबता हुआ सेक्टर है ऐसा मुझे लग रहा है दोस्तों। कि इसका रीज़न ये है कि एक ज़माना ऐसा था कि दूरदर्शन का ज़माना था, फिर केबल टीवी का ज़माना आया और अभी मुझे लग रहा है कि इंटरनेट का ज़माना आने वाला है और इंटरनेट के ज़माने में टीवी चैनल जो है वो थोड़े से पीछे छूटते हुए मुझे लग रहे हैं। और अभी सब्सक्रिप्शन बेस जो आ, नए अमेज़ॉन प्राइम या जी मीडिया वैसे जो सब्सक्रिप्शन बेस एक्चुअली मॉडल्स हैं रेवेन्यू जो बना रहे हैं वो उनका ज़माना आगे जाके आएगा दोस्तों मुझे लग रहा है। मगर सन टीवी मुझे लग रहा है कि वो आगे जाके उस बिज़नेस के भी अंदर आ सकती है, मगर एज ऑफ now मुझे नहीं दिखता कि कोई प्लान है। दोस्तों अब हम वापस इस सन टीवी के पॉइंट्स पे आते हैं। इंट्रिंसिक वैल्यू से ये कम में ट्रेड कर रही है, मतलब सस्ती मिल रही है। प्राइस टू बुक रेशियो के हिसाब से देखा जाए तो मुझे ऐसा नहीं दिख रहा है। Three point two seven price to book ratio है दोस्तों। Return versus FD, stock has been generating better return on equity than bank FD, तो ये अच्छा पॉइंट है। डिविडेंड रिटर्न, डिविडेंड की बात देख ली, प्राइवेट बैंक प्राइवेट कंपनी के अंदर इतना अच्छा बढ़िया डिविडेंड, ये काफ़ी मुझे इंटरेस्टिंग बहुत बढ़िया लग रहा है दोस्तों। एंट्री पॉइंट के लिए यहाँ पे लिखा गया है good time to consider stock is not in overbought zone. ये टिकर टेप पे बोला गया है, हम लोग आगे के वीडियो में ये इसके बारे में बात करेंगे दोस्तों। एक दिन के अंदर यहाँ पे हमें गिरावट दिख रही है ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट की। वन वीक का डेटा देख लेते हैं। वन वीक में दोस्तों ज़ीरो पॉइंट थर्टी सेवन का पॉजिटिव रिटर्न इसने दिया है बना के। वन मंथ का डेटा देख लेते हैं दोस्तों। वन मंथ में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दिया किया है, ट्वेंटी परसेंट की बहुत ही शानदार प्रॉफिट आता हुआ यहाँ पे दिख रहा है। वन ईयर का डेटा देख लेते हैं दोस्तों। वन ईयर ने एट परसेंट का अच्छा रिटर्न आता हुआ, ठीक ठाक रिटर्न आता हुआ यहाँ पे दिख रहा है। पाँच सालों का डेटा देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों पाँच सालों में भी अच्छा परफॉर्म किया है, ट्वेंटी एट परसेंट का रिटर्न आता हुआ दिख रहा है, जो कि ठीक ठाक है दोस्तों काफ़ी। मगर इसका हाई अगर देखें तो एक हज़ार रुपये का था, मगर अभी वो चार सौ पे चल रहा है और दो हज़ार आठ हज़ार से ये डाउन टर्न में चल रहा है। ये सोचने वाली बात है दोस्तों।
अब इसका मैक्सिमम देख लेते हैं दोस्तों, 20 साल पहले या 2014 साल पहले, अगर 15 साल पहले अगर किसी ने इन्वेस्टमेंट किया होता तो उसको सिर्फ 30% का रिटर्न मिलता, जो कि काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है दोस्तों। पाँच सालों तक अगर किसी ने इसके अंदर सिप की होती तो उसको 11% का लॉस हो जाता दोस्तों, ठीक है। अब देख लेते हैं प्राइस फोरकास्ट फॉर आगे के वन ईयर वन ईयर के लिए, ठीक है। यहाँ पे अगर देखें तो ट्वेंटी एनालिस्ट ने इसको एनालाइज किया हुआ है और एटी फाइव परसेंट एनालिस्ट ने इसको बाई की रेटिंग दी हुई है दोस्तों। यहाँ पे हायर साइड फिफ्टी परसेंट की दिख रही है और लोअर साइड एट परसेंट की। दोस्तों ऐसे स्टॉक मुझे पसंद आते हैं जहाँ पे हायर साइड ज़्यादा हो और लोअर साइड कम हो। दोस्तों हायर साइड यहाँ पे दिख रहा है फिफ्टी परसेंट यहाँ से ऊपर और लोअर साइड यहाँ पे कम दिख रही है दोस्तों। अब देख लेते हैं इसके फाइनेंशियल और बैलेंस शीट। बैलेंस शीट में अगर देखें दोस्तों तो ये तीनों ही पॉइंट्स बहुत बढ़िया दिख रहे हैं कि टोटल रेवेन्यू जो है वो ईयरली एट परसेंट से बढ़ रहा है दोस्तों। हालांकि इंडस्ट्री रेवेन्यू ग्रोथ जो है फाइव परसेंट का है, मगर इसका रेवेन्यू ग्रोथ इंडस्ट्री से आउट आउट परफॉर्म कर रहा है दोस्तों, जो कि काफ़ी बढ़िया है। नेट इनकम की बात करें तो नेट इनकम भी अच्छा खासा बढ़ता हुआ दिख रहा है और ईयरली नेट इनकम जो है बारह परसेंट से बढ़ रहा है, ऐसा दिख रहा है दोस्तों। अब देख लेते हैं फ्री फ्री कैश फ्लो जो है कंपनी के पास कितना है। फ्री कैश को फ्लो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, जब कंपनी प्रॉब्लम में होती है तो यही पैसा उसको काम में आता है। तो nine hundred and nine ninety five crore मतलब अराउंड हज़ार करोड़ का कैश कैश फ्लो कंपनी के पास है, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है दोस्तों। अब देख लेते हैं इसके कॉम्पिटिटर कौन-कौन है दोस्तों। दोस्तों इसके कॉम्पिटिटर हैं Zee entertainment, TV eighteen broadcast और टीवी टुडे नेटवर्क। दोस्तों ये सारी कंपनियां बहुत ही बेहतरीन हैं, मगर ये बिज़नेस आगे कैसे लेके जाती है ये थोड़ा सा आगे आने वाले वक्त में इम्पोर्टेंट देखने वाली बात है। इसका रीज़न ये है दोस्तों कि टीवी केबल का बिज़नेस जो है वो कितना चलेगा ये अभी मुझे थोड़ा सा डाउटफुल लग रहा है, क्योंकि ब्रॉडकास्ट इंटरनेट का ज़माना, इंटरनेट जो है वो बहुत पॉपुलर हो रहा है और सब्सक्रिप्शन बेस जो प्रोग्राम्स हैं उसका ज़माना आ रहा है, तो इसमें वो कैसे फाइट कर पाएंगी मुझे नहीं पता दोस्तों उसके बारे में एज ऑफ नाउ. कुछ कुछ कंपनियां यहाँ जैसे कि जी जो है वो उस फील्ड में ऑलरेडी उतर चुकी है, टीवी एटीन और बाकी के जो चैनल्स हैं वो अभी तक उसके अंदर नहीं आए, तो वो आगे जाके हो सकता है उसके अंदर आए और फिर वो भी कॉम्पीट करना चालू हो जाए, तब मुझे लगता है ये प्रॉफिट में आ सकते हैं। यहाँ पे अगर प्राइस चार्ट देखें अगर तो टीवी एटीन ब्रॉडकास्ट ने सबसे ज़्यादा आउट परफॉर्म किया है और उसके नीचे सन टीवी ने किया है और जी एंटरटेनमेंट सबसे अंडर परफॉर्म कर रहा है।
अब हम देख लेते हैं इसका होल्डिंग पैटर्न दोस्तों। होल्डिंग पैटर्न की अगर बात करें तो प्रोमोटर के पास 74 परसेंट की होल्डिंग है। निगलिजिबल प्लीज़ होल्डिंग है, मतलब गिरवी रखे हुए शेयर 0.11, मतलब कुछ भी नहीं। म्यूचुअल फंड के पास 5 परसेंट की होल्डिंग है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूट के पास 5, फॉरेन इंस्टीट्यूट के पास 10 परसेंट की। दोस्तों म्यूचुअल फंड ने इसके अंदर होल्डिंग घटाई है। एफ I का डेटा देख लेते हैं, एफ I ने होल्डिंग थोड़ी सी बहुत ही स्लाइटली बढ़ाई है इसके अंदर। देख लेते हैं इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है क्या एज ऑफ नाउ. दोस्तों डोलाट कैपिटल ने इसको बाय टारगेट एक साल का 575 का एक सालों का टारगेट दिया हुआ है वन वीक पहले मनी कंट्रोल पे। यहाँ पे सन टीवी नेटवर्क फाउंडर मरा, उनकी जो टेक होम सैलरी है वो वन था one hundred and seventy five crore की बताई गई। उनके फाउंडर जो हैं वो कलानिधि मारन, उनकी सैलरी के बारे में बताया गया है। हाईएस्ट पेड, अच्छा ठीक है दोस्तों। न्यूज़ एज सच मुझे कोई इम्पोर्टेंट नहीं दिख रही है जो बहुत वॉलेटाइल कर सकती है शेयर को। डिविडेंड की बात करें दोस्तों तो डिविडेंड इस कंपनी ने दो बार दिया है, एक बार नहीं दो बार। यहाँ पे ट्रैक्टर रिकॉर्ड से तो मुझे ऐसा लग रहा है कि हर साल वो दो बार देती है। एक फेब में दिया था और एक मार्च में दिया था दोस्तों डिविडेंड। अच्छा डिविडेंड दे रही है, काफ़ी बढ़िया डिविडेंड मुझे लग रहा है ये बढ़िया डिविडेंड कंपनी, मतलब प्राइवेट कंपनी में ऐसा अच्छा डिविडेंड देने वाली कंपनी मुझे ये दिख रही है। डिविडेंड के लिए आप अगर इसको लेना चाहते हैं तो रख सकते हैं आपके पोर्टफोलियो में। अब बात कर लेते हैं कि क्या हमें इस प्राइस के इसके अंदर एंट्री लेनी चाहिए या नहीं। दोस्तों इसका इसके लिए हम लोग उसका लो और हाई देख लेते हैं। लो देखिए दोस्तों तो टू फिफ्टी नाइन रुपीज़ का है और हायर साइड फाइव फिफ्टी वन मतलब पाँच सौ पचास रुपये का है। दोस्तों मैं कहूँगा दोस्तों आपको अगर इसके अंदर एंट्री लेनी है तो चार सौ रुपये के नीचे ले सकते हैं या साढ़े चार सौ रुपये के नीचे। दोस्तों साढ़े चार सौ से चार सौ के अंदर आप इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं, साढ़े चार सौ के नीचे आप बाइंग कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों मगर एक बात का हमेशा ध्यान रखिए दोस्तों, बल्क में बाइंग बिल्कुल मत कीजिए, चंक में अंदर बाइंग कीजिए। दोस्तों अगर आप इसके अंदर पाँच हज़ार रुपये लगाना चाहते हैं इस शेयर के अंदर तो उसको पाँच हिस्सों में बांट लीजिए और दो दो शेयर बाई करते जाइए, डिप पे बाई करते जाइए दोस्तों। दोस्तों कुछ लोग कहेंगे कि अभी वो 450 से नीचे आएगा नहीं। दोस्तों बाज़ार में हमेशा मौका मिलता है दोस्तों, बस छूटती है तो छूटने दीजिए, दूसरी बस आ जाएगी, नॉट टू वरी. बाज़ार में बहुत सारे शेयर्स हैं, उसके अंदर आप एंट्री कर सकते हो। मगर एक बात ध्यान में रखिए, ऊपर के रेटों पे एंट्री करके मत फंसिए और ख़ुद का लॉस मत करवाइए दोस्तों। दोस्तों और एक बात का ध्यान रखिए दोस्तों कि आपका जो भी सेविंग्स है, इन्वेस्टमेंट है, वो seventy percent real estate, gold, mutual fund और बैंक एफडी पे अंदर रखिए दोस्तों, और थर्टी परसेंट ही पैसा जो है वो इक्विटी और share market में लगाइए। उसका रीज़न क्या है, उसके उसका आंसर मैं बहुत सारे वीडियोस के अंदर दे चुका हूँ दोस्तों। और पोर्टफोलियो जो है, पोर्टफोलियो के अंदर आप हमेशा आपका पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई रखिए। एक शेयर के अंदर चार से पाँच परसेंट से ज़्यादा पैसा मत लगाइए दोस्तों, और हमेशा चंक में बाइंग कीजिए, बल्क में बाइंग मत कीजिए दोस्तों। Thank you so much for watching this video. अगर आपके कुछ भी क्वेश्चन है ये सन टीवी शेयर के बारे में या किसी और शेयर के बारे में, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं दोस्तों।